बिहार में नीतीश सरकार के मंत्रिमंडल विस्तार के कयास लगाए जा रहे हैं। माना जा रहा है कि 24 जुलाई को नीतीश कुमार की कैबिनेट का विस्तार हो सकता है। दावा है कि राष्ट्रीय जनता दल से दो और कांग्रेस से दो नेता मंत्री पद की शपथ ले सकते हैं। इस बीच कांग्रेस की बिहार इकाई के प्रभारी भक्त चरण दास सीएम नीतीश कुमार से मुलाकात करेंगे। आपको बता दें कि बिहार में बीते कुछ दिनों से मंत्रिमंडल विस्तार की बात कही जा रही है और माना जा रहा है कि नीतीश सरकार में आगामी लोकसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए कुछ नए लोगों को मंत्रिमंडल में एंट्री मिल सकती है। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस भी लंबे समय से अपने नेताओं को कैबिनेट में शामिल कराने की मांग करती रही है। ऐसे में नीतीश मंत्रिमंडल में कांग्रेस की ओर से फिलहाल afaque ahmad और murari gautam मंत्री हैं। माना जा रहा है कि सीएम से मुलाकात से पहले कांग्रेस अपने दो नए चेहरों को लेकर के फैसला कर चुकी है। वहीं सीएम से भक्तचरण दास की मुलाकात के दौरान पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश प्रसाद सिंह के रहने की भी उम्मीद है। वहीं अगर राजद की बात करें तो यहां से भी दो नए चेहरों को मंत्रिमंडल में शामिल होने की खबर है। इससे पहले आपको बता दें कि राजद कोटे से मंत्री कार्तिक कुमार और सुधाकर सिंह इस्तीफा दे चुके हैं। ऐसे में उनकी जगह भी नए मंत्री की आने की चर्चा जोरों पर है। वहीं इस मामले पर कांग्रेस प्रभारी भक्तचरण दास से जब पूछा गया मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर तो क्या कहा है उन्होंने, सुनिए।
मैं तो फिशरमैन ऑर्गेनाइजेशन का जो सम्मेलन है, स्टेट सम्मेलन, उसी में आया हूँ।
लेकिन सर बातें कही जा रही है आज मुख्यमंत्री से मुलाकात हो गई उसके मुख्यमंत्री से इस सिलसिले में
हैं? वो तो बातें हैं, बातें हैं। हम तो बहुत सारे बातें किए हैं संगठन के संदर्भ में, अगला कदम के संदर्भ में।
मंत्रिमंडल विस्तार पर क्या कुछ?
मंत्रिमंडल विस्तार एक कड़ी है, जब सरकार उसे समझेगा करेगा।
सर विपक्षी एकता की बैठक हुई थी उस दौरान भी सवाल उठा था कि मंत्रिमंडल का विस्तार राहुल गांधी ने खुद बोला था।
नहीं, ये तो छोटी सी बात है, ये कोई बड़ी बात थोड़ी है। स्मॉल थिंग, कभी भी ये हो सकता है।
सर बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री से बात हो गई है शायद मुख्यमंत्री से आप लोग की बात हो
लंबे
नहीं नहीं, उस बारे में नहीं। मुख्यमंत्री जी से किसी बारे में भी हम बात करते हैं तो लोग कह देते हैं कि बात हो गया। कल मैं फ़ोन पे बात कर रहा था उनसे, हेलो हाई चल रहा था, तो उसी समय कोई था, देखा कि मुख्यमंत्री से बात हो गया, मतलब मैं विस्तार के बारे में ही बात हुआ होगा। ऐसा सब बातें चलता रहता है।
पिछली बार जब विपक्षी एकता पिछली बार विपक्षी एकता की बैठक हुई थी उस दौरान भी आवाज़ उठा था।
हाँ?
पर ऐसा नहीं लग रहा कि कांग्रेस को अनदेखी किया जा रहा है।
नहीं नहीं, वो तो है, तय है, तय है कि वे कांग्रेस का मंत्री और ऐड होंगे, राजद से भी एक दो होंगे। ऐसे जो जो कमी है, जो जो नहीं बने हैं वो बनेंगे, ऐसा बात है। जब होगा तब पता चलेगा।
पर पार्टी कांग्रेस को अनदेखी नहीं किया जा रहा गठबंधन लंबे समय से आप लोग काम कर रहे हैं।
नहीं, कोई अनदेखी नहीं किया जा रहा है। ना ना, कुछ नहीं, उसमें कुछ नहीं। हमें नाम मांगा गया है, हम नाम ही आप आज तक दिए नहीं हैं। हाँ।
नाम नहीं देने का कोई वजह सर अब तक
नहीं नहीं, नाम हम फाइनलाइज नहीं कर पाए थे, अभी मोटा मोटी फाइनलाइजेशन हो गया है।
अब हो गया सर। सर 2024 को लेकर क्या कुछ तैयारी चल रही है एक तरफ कांग्रेस के बिहार।
चौबीस में कांग्रेस किस तरह से पूरे देश में आएगी और पूरे महागठबंधन है, अब इंडिया कैसे जीत होगा इंडिया का, वो उसमें लगे हुए हैं सब लोग और उसमें बिहार का भी उसी तरह से जीत होगा।
आपको बता दें कि बीते महीने जीतन राम मांझी की अगुवाई वाली पार्टी हम के नेता संतोष सुमन ने भी नीतीश सरकार से इस्तीफा दे दिया था, जहां मांझी की अगुवाई वाली पार्टी अब एनडीए में शामिल हो गई है। संतोष सुमन ने बिहार सरकार पर कई आरोप लगाते हुए मंत्रिमंडल से इस्तीफा दे दिया था। इसके बाद से ही नीतीश सरकार में मंत्रिमंडल विस्तार के आसार जताए जा रहे हैं। संतोष और उनकी पार्टी का आरोप था कि नीतीश कुमार के नेतृत्व वाली जनता दल यूनाइटेड हम का विलय चाहती थी, जिस वजह से उन्होंने गठबंधन से किनारा कर लिया। ऐसे में अब देखना होगा कि नीतीश सरकार के मंत्रिमंडल का आखिर कब तक विस्तार होता है और कांग्रेस कोटे से और राजद कोटे से किन्हें मंत्री बनाया जाता है।